झूठ झूठ झूठ। टीवी, अखबार, सोशल मीडिया, हर जगह बस झूठ। समझ ही नहीं आता कि आज के युग में विश्वास किस पर करें। भारत पाकिस्तान का मुद्दा हो तो झूठ, भारत चीन की लड़ाई हो तो झूठ, किसानों का मुद्दा हो, सेना का मुद्दा हो या साला आम आदमी का मुद्दा हो, हर खबर बस झूठ, प्रपंच और षड्यंत्र। सुशांत की मौत के पहले से ही एक जाल फैलाया जाता है depression नाम की बीमारी का। depression, एक ऐसे इंसान को depression जो शूटिंग कर रहा है, पार्टी कर रहा है, अपने मोबाइल पर गेम खेलता है, गेम कंपनी खोलने के लिए कोडिंग सीख रहा है, खेती के लिए ज़मीन खरीद रहा है, नई नई फिल्मों की स्क्रिप्ट सुन रहा है, उस इंसान के बारे में ये झूठ फैलाया जाता है कि वो depression में था। किस तरह का depression था ये, जिसमें इंसान नॉर्मल इंसान की तरह सारे काम कर रहा था। जो इंसान नई नई फिल्मों की कहानियां सुन रहा था उसके बारे में बोला जा रहा है कि वो फिल्में ना मिलने से depression में था। रिपब्लिक भारत के पत्रकार को फिल्म निर्माता रमेश तौरानी और निखिल आडवाणी ने बताया कि तेरह जून को दिन में उन दोनों ने सुशांत से फ़ोन पर न सिर्फ बातें की बल्कि बहुत लंबी बात उन्होंने कॉल पर की। जैसा कि आप सबको पता है, रमेश तौरानी और निखिल आडवाणी बहुत बड़े फिल्म निर्माताओं में आते हैं और उन दोनों ने सुशांत को अपनी फिल्म की कहानी कॉन्फ्रेंस कॉल पर लगातार दो तीन घंटे तक सुनाई। उस मैराथन कॉल में सुशांत ने न सिर्फ अच्छे से बात की बल्कि फिल्म को लेकर अनेकों सवाल भी पूछे, जैसा कि वो फिल्मों की कहानी सुनते समय हमेशा पूछता था। सुशांत तेरह जून को भी फिल्म निर्माताओं से अच्छे से बात करता है, हंसता है, सवाल पूछता है, फिर किस तरह का depression था ये? सुशांत को रास्ते से हटा के उसकी हत्या को आत्महत्या में बदलने के लिए झूठ का एक ऐसा जाल हमारे चारों तरफ फैलाया गया जिसमें आम जनता उलझती चली गई। कौन है वो इंसान जिसने हत्या के दिन से ही मीडिया के सहारे depression की कहानियां चलवानी शुरू कर दी? कौन है वो जिसे सुशांत का जिंदा रहना इतना अखर रहा था? क्यों इतना बड़ा षड्यंत्र रचा गया? क्या चाहता था वो सुशांत को रास्ते से हटा के? मुझे नहीं पता कि पुलिस की जांच में क्या परिणाम आएगा, नहीं जानता कि सीबीआई इस केस की जांच ईमानदारी से करेगी या नहीं, लेकिन इतना ज़रूर महसूस कर रहा हूं कि इस केस में Rhea chakravorty सिर्फ और सिर्फ एक छोटी मछली है, मगरमच्छ कोई और है। कोई ऐसा जो मीडिया को खरीद सकता है, पुलिस को खरीद सकता है, सरकार के मुंह पर ताला मार सकता है। कौन है वो कातिल? रिया अकेले तो ये सब बिल्कुल नहीं कर सकती। मैं आप लोगों से फिर से रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों कि हमें चुप नहीं बैठना है, हमें यूं ही डटे रहना है तब तक जब तक सीबीआई उस इंसान के गिरेबान तक नहीं पहुंच जाती जिसने ये सारा षड्यंत्र रचा है। कौन हो सकता है वो शख्स? किसका षड्यंत्र है ये? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दें। इस आवाज़ को रोके नहीं, अपने दोस्तों में शेयर करें, क्योंकि मंजिल अभी दूर है। सत्यमेव जयते।